Hello everyone, welcome back to my channel Simple Home Tips Friends, winter season में बालों में रूसी या डैंडरप की समस्या होना बहुत ही common है और पूरे winter season में ज़्यादा तर लोग कभी न कभी समस्या को जरूर खेज करते हैं वैसे तो winter season अब खतम ही होने वाला है लेकिन अगर आप अभी भी डैंडरप की समस्या से जूज रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें सही देखवाल के अभाव में बालों में कई problems हो जाती हैं और उन्हीं में से एक problem है डैंडरप की समस्या जो सीर की तवचा में इस्थित मिर्द कोशिकाओं के कारण पैदा होती है और डैंडरप होने से बाल बेजान हो जाते हैं और फॉल होने लगते हैं और सिर में खुजली भी रहती है लेकिन बालों की थोड़ी सी देखवाल और home remedies के द्वारा आप ना सिरफ बालों की समस्याओं का समधान कर सकते हैं बलकि डैंडरप से भी छुटकारा पा सकते हैं तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डैंडरप से ही छुटकारा पाने के कुछ home remedies लेकर आई हूँ तो आपको जो भी उपाई सही लगे आप उसका इस्तेमाल करें और खुद फॉक देखें तो चलिए फ्रेंड्स आज का वीडियो शुरू करते हैं पहला उपाई है मेथी दाना का मेथी में nicotinic acid और protein पाया जाता है जो बालों की जड़ों को nutrition देता है लेकिन इसका यूज कैसे करना है ये जान लेते हैं तो सबसे पहले आपको दो चमच मेथी दाना लेना है और उसको 6-8 गंटे के लिए पानी में भिगो देना है आप overnight इसको पानी में भिगो कर रख दीजिए पानी ज़्यादा भी नहीं डालना है क्योंकि इसी पानी में हमें paste बनाना है आठ गंटे बाद इसे mixi में हम piece लेंगे और एक महिन सा paste बना लेंगे तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने paste बना लिया है इस paste को अपने बालों की जड़ों में आपको अपने fingers की सहायता से लगा लेना है और कम से कम 30 मिनट के लिए यूँ ही छोड़ दीजिए 30 मिनट के बाद बालों को किसी mild sample से धो लीजिए इससे रूसी तो हटेगी ही आपके बाल भी मजबूत होंगे और hair fall भी कम हो जाएंगे दूसरा उपाई है नीमू का रस डैंडरप की समस्या को दूर करने के लिए नीमू के रस का इस्तेमाल करना बहुत ही फायदेमन होता है लेकिन इसे सही तरीके से इस्तेमाल करना आना चाहिए बढ़ना आपके बाल ड्राइ हो सकते हैं तो नीबू का रस डाइडेक्ट आपको बालो में नहीं लगाना है इसके लिए आपको नारियल तेल लेना है नारियल तेल की जगा आप मस्टरड वाइल भी ले सकते हैं तो यहाँ पर मैंने दो स्पून कोकोनट वाइल ले लिया है और दो स्पून ही इसमें नीबू का रस मिला लेना है ध्यान रखे कि आपको दोनों चीजे एक्वल क्वांटिटी मिलेनी है इस तेल से आप अपने बालों के स्कैल्प में हलका मसाज करें और कुछ देर के लिए यूँ ही छोड़ दें आप इसे 30 मिनट्स के लिए इसे छोड़ सकते हैं और इसके बाद बालों को अच्छी तरह से दो लीजिए विक में आपको कम से कम दो बार ये उपाय करना है फिर आपको निश्चित रूप से फाइदा होगा तीसरा उपाय है दही डैंड़ की समस्या में करड का इस्तिमाल करना भी बहुत ही फाइदेमन होता है दही के सेवन से स्कैल्प पर नमी आती है जिसे डैंड़ से छुटकारा मिलता है लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि दही जो भी आप इस्तिमाल करने वाले हैं खटी होनी चाहिए तभी इसका इफिक्ट आएगा इसको स्कैल्प में लगाएं और कुछी दिनों में आपको फर्क नजर आने लगेगा यह हपते में दो बार अवस्य करें इसे बालों की टैंड़ तो दूर होगी ही साथी बाल भी सॉप्ट होंगे, ब्लैक होंगे, लॉंग होंगे और घने भी होंगे यह हपते में दो बार अवस्य करें इसे बालों की डैंड़ तो दूर होगी साथी बाल मुलाइम होंगे, काले भी होंगे, लंबे होंगे और घने भी होंगे अगला उपाय है तेल की मालिश बालों की सभी समस्याओं खासकर डेंडरप 카दी सबसे कारगर उपचार है तेल मालिश और तेल मालिश से बालों को नियूट्रेशन मिलता है सिर की मान स्पेसियां भी एक्टिव होती है और बलड फ्लो भी तेज होता है और इससे बाल जो हैं हेल्दी होते हैं घने होते हैं लंबे होते हैं और डैंडर प्रहित भी बनते हैं इसलिए हपते में एक बार तेल लगा कर बालों की मालिश करना अतियावस्यक है और अगर कपूर के तेल से मालिस करें तो डैंटरफ एकदम से खतम हो जाएगा तो आपको कपूर का तेल बनाना कैसे है आपको एक बाउल में दो चमच कोकोनट वाइल लेना है और उसमें तीन से चार कपूर की टिक्की क्रेस्ट करके यानि पाउडर बनाकर उसमें डाल देना है और इन दोरों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए अब इस तेल से आपको बालों के स्कैल्प पर अपने फिंगर्स की हल्प से मसाज करना है आप इससे मसाज कीजिए आप इस तेल को अपने बालों में लगा कर पूरी रात के लिए भी छोड़ सकते हैं और सुबह उठकर अपने बालों को धो सकते हैं यह कपूर का तेल जो है बहुत ही एफेक्टिव होता है तो आप इसको लगा कर एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद अपने बालों को किसी माईल सेंबू से धोलीजिए आप देखेंगे एक बार के ही इस्तेमाल से बालों की डैंड़प जो है वो खतम हो जाएगा तो फ्रेंड ये थे कुछ घरेलू नुस्खे जिससे आपको डैंड़प से छुटकारा मिलेगा तो आपको जो भी उपाई सही लगे आप उसका इस्तेमाल जरूर कीजिए और अपना इस्पीरियंस हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर शेयर कीजिए फ्रेंड मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियो लेकर आती रहती हूँ तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन चिरूर प्रेस कर लिजे से मैं जो भी वीडियो डालूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी फ्रेंड अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि उनको भी इस इन्फोर्मेशन का लाब मिल सके ते आप से जल्द ही मिलूंगी एक और यूजफुल वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो टेक केर बाई बाई